जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं हमारे पास एक सिम्पल इक्वेशन है x plus 2 बड़ाबर 5 आए हम इस सिम्पल इक्वेशन को इस तराजू की मदद से हल करने का प्रयास करते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास यह तराजू है और किसके दोनों भाग इस वक्त बराबर हैं? हमारी क्वेशन थी X प्लस दो बराबर 5 इसके लिए मैं इस तरह दोके एक भाग में मेरे पास कुछ कंचे हैं एक भाग में एक और दो कंचे और दूसरे भाग में पांच कंचे डालता हूं एक, दो, तीन, चार, पांच आपने देखा? क्यूंकि एक तरफ पांच कंचे और दूसरी तरफ दो कंचे हैं तो तराजू पांच कंचो के तरफ जो क्या? हमारी क्वेशन है X प्लस दो बराबर 5 5 तो यहाँ है 2 के साथ है X यानि इसमें कुछ और डलेगा तो यह दोनों इकवेशनें बराबर होंगी आए हम देखते हैं इसमें कितने कंचे डालने पर यह तराजू फिर से बराबरी पर आता है कुछ कंचे मैं अपने हाथ में लेता हूँ और एक एक करके इस कटोरी में डालो एक दो तीन आपने देखा जैसे ही हमने इसमें तीन कंचे डाले यह दोनों तराजू फिर से बराबर हो गए इसका अर्थ यह है कि जो हमारी इकवेशन थी एक्स प्लस दो बराबर पांच वह तीन कंचे डालने से बैलेंस होती है यानि दोनों भाग बराबर होते हैं इसका अर्थ यह है कि तीन कंचो से ही यह बराबर हुआ इसलिए एक्स का मान होगा तीन आए हम इसे लिखे त्रूप में भी देखते हैं यह है एक्स प्लस दो बराबर पांच पांच एक्स जैसा कि आपने अभी तराजों में देखा कि एक्स का मान आएगा तीन यानि तीन प्लस दो पांच और यहां भी है पांच तो देखा आपने लीनियर एक्स जैसा एक टॉपिक हम कितनी सरलता से कंचों के मदद से सीख सकते हैं इसी प्रकार से और भी गरित की या सिंपल एक्स की कई सारी प्रॉब्लम्स हम इस छोटे से तराजु में कंचे रखने से ही सीख जाएंगे कंचे प्रॉब्लम्स